गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा गॉल ब्लैडर स्टोन के पेन का जो अटैक आता है उसके बारे में। पित्ती की थैली में पथरी है, आपकी जानकारी में है, हो सकता है आपकी जानकारी में ना हो। सडनली अटैक आता है इसके दर्द का, इसके डिटेल्स के बारे में बात करूंगा मैं। नाउ जो अटैक है वो क्यों आता है, इन क्या चीज आपको ट्रिगर करती है, इसको समझिए। जो गॉल ब्लैडर में स्टोन है वो गॉल ब्लैडर में बैठा हुआ होता है। जब आप कुछ खाते हैं तो गॉल ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट करता है, उसके साथ में कभी-कभी जो स्टोन है बाइल के साथ में उछलकर इसकी जो सिस्टिक डक्ट होती है या नली होती है उसमें जाकर फंस जाता है। जैसे ही ये फंस जाता है तो गॉल ब्लैडर का रास्ता है वो बंद हो जाता है, और रास्ता बंद होगा तो पित्ती की थैली स्वेलिंग होने लगेगी या डिस्टेंड होने लगेगी। और जैसे ये डिस्टेंड होती है, ओवर स्ट्रेच होगी, तो इसमें इंफेक्शन, इंफ्लेमेशन डेवलप होते हैं, इसे कहते हैं कॉलिसिस्टाइटिस। और एक बार कॉलिसिस्टाइटिस हुई तो अचानक भयंकर दर्द आएगा, इसे कहते हैं अटैक। नाउ प्रेसिपिटेट क्या चीज करती है? यह बात सही है कि अगर आप बहुत ज्यादा ऑयली फूड खाते हैं तो अटैक आने का डर रहता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि बिना किसी प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर के ये अटैक आने की संभावना होती है। नाउ गॉल ब्लैडर स्टोन का जो अटैक अगर आया है तो कैसे पहचानें? सबसे पहले देखिए कि इसकी साइट क्या है, कि कहां हो रहा है। नंबर दो पर देखिए कि इसका कैरेक्टर क्या है, किस तरह का दर्द है। नंबर तीन पर देखिए कि ये पेन यहां से कहां जाता है। और नंबर चार पर देखिए कि इसके साथ में और क्या सिम्टम्स आ रहे हैं। नंबर पांच पे देखिए कि क्या चीजें ऐसी हैं जो अटैक को कम करती हैं और क्या चीजें ऐसी हैं जो अटैक को बढ़ाती हैं। अगर इन छह चीजों पर आप ध्यान देंगे तो आप क्लियर कट पहचान पाएंगे कि गॉल ब्लैडर स्टोन का पेन है या ये किसी चीज का पेन है। नाउ सबसे पहले देखिए साइट, कि जो गॉल ब्लैडर का पेन है वो आएगा कहां। गॉल ब्लैडर का पेन या तो दाईं तरफ आएगा इस पसली के नीचे, या बिल्कुल ऊपर की तरफ जहां मैंने दोनों हाथ रखे हुए हैं। This is the most common site जहां के इसके पेन के आने की संभावना है। कभी-कभी ये जो दर्द है ये बीच चेस्ट में आ सकता है और ऑलमोस्ट बिल्कुल हार्ट अटैक जैसा महसूस हो सकता है। तो यहां आएगा, यहां आएगा, या कभी मिड चेस्ट में आ जाएगा। ये तीन एरियाज हैं जहां गॉल ब्लैडर स्टोन का अटैक सबसे ज्यादा होता है। इन कभी-कभी आधी रात में ये हार्ट अटैक को मिमिक करने की ताकत रखता है। Now look at the character. जो कैरेक्टर का जहां तक सवाल है, ये जो पेन है वो बिल्कुल ऑल ऑफ सडन आएगा। ये अक्सर करके आधी रात में आएगा। ये अक्सर करके रात में आपने खाना खाया, आप सोए, इन डेढ़ से दो घंटे के बाद ये अटैक आएगा। इसका मतलब आपने दस बजे खाना खाया, आप 11 बजे सोए तो ये साढ़े बारह एक बजे के आसपास attack आएगा। अक्सर आपने देखा होगा कि आपने रात में हाई फैट मील लिया, डिनर लिया, आपने छोले भटूरे खाए, आपने पूड़ी खाई, आपने आलू के पराठे खाए, उसके बाद आप सोए, आप देखेंगे ये attack आएगा। ये जो pain है ये अनबेरेबल होगा, रुकेगा नहीं, अनरिलेंटिंग pain होगा, अनबेरेबल pain होगा और इतना तेज होता है कि पसीने छूट जाते हैं, हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं और ऐसा लगता है कि हार्ट attack आ गया। तो ये है इस pain का कैरेक्टर। नंबर तीन है रेडिएशन। ये यहां जो दर्द आया, क्या ये दर्द यहीं रहेगा? नहीं, ये दर्द आके मिड चेस्ट में आ सकता है। ये जो दर्द है ये हमेशा ऊपर की तरफ चढ़ने की कोशिश करता है। ये जो दर्द है पीछे बैक रेडिएशन बैक पीछे जा सकता है और ये कभी इस तरह के इसमें आ सकता है, जिसका मतलब यहां का दर्द पीछे जाए, ये चेस्ट की तरफ आए, ऊपर की तरफ चढ़े और इस कंधे में जाए, तो मान के चलिए कि gall bladder ट्रबल में है, यानी ये gall bladder का pain है। ना कुछ एसोसिएटेड सिम्टम्स हैं। अगर आधी रात में ये दर्द हुआ, उसके साथ में आपको जी मिचलाया, उल्टियां हुई, इसके साथ में आपको ठंड लगी और फीवर आया, इसके साथ आपके यूरिन डार्क हुई या आंख में पीलापन दिखा, या आपको लगता है कि यहां पे गांठ जैसी महसूस हो रही, इसका मतलब ये gall bladder के स्टोन का attack है, इसको ध्यान से देखने की जरूरत है। और attack अगर नहीं कंट्रोल होगा तो पेट थोड़ा सा टाइट होने लगेगा या डिस्टेंशन आने लगेगा। Now which are the relieving and aggravating factor, यानी किन चीजों से बढ़ता है, किन चीजों से कम होता है, कोई स्पेसिफिक रूल नहीं है। देर आर सर्टेन पीपल जिनका ऐसा सोचना है कि वॉमिटिंग होती है तो दर्द कम हो जाता है, कुछ लोगों का ऐसा सोचना है कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अल्टीमेटली अगर दर्द नहीं रुकता है तो आपको पेन किलर चाहिए एंड मोस्टली इंजेक्शन के फॉर्म में पेन किलर चाहिए। लेकिन यह बात सही है कि जो एग्रीवेटिंग फैक्टर्स हैं, जो हाई फैट डाइट है, वो सबसे बड़ा एग्रीवेटिंग फैक्टर है। और यह बात बिल्कुल सही है कि अगर एक बार कोलिसिस्टाइटिस डेवलप हुई, इंफ्लेमेशन डेवलप हुआ, हल्का सा पेरिटोनियल रिएक्शन आया, तो फिर इतना दर्द हो जाता है कि आप चलते हैं, छींकते हैं, खांसते हैं, सीढ़ी उतरते हैं, यानी हल्का सा भी मूवमेंट होता है तो दर्द तेज होने लगता है। तो अगर आप ध्यान से देखें कि जो gall bladder stone का attack है वो सबसे ज्यादा आधी रात में आता है। अगर gall bladder stone का attack है तो वास्तव में उसका साइट, उसका रेडिएशन, उसका कैरेक्टर, उसके एग्रीवेटिंग फैक्टर, इन सबको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप खुद पहचान पाएंगे कि जो आधी रात में आपको दर्द हुआ वो gall bladder stone का attack था या हार्ट attack था। आप उसको पहचान पाएंगे। इसको आपको समझने की जरूरत है। जो gall bladder stone का attack आता है उसका pain किस कैरेक्टर का होगा उसको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.